हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। रोज़ की तरह लेकर आए हैं बहुत ही काम का यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक, जिसे देखकर आप लोगों का डेली लाइफ का काम होगा आसान, साथ में समय की बचत होगी। तो चलिए ना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का मेरा फर्स्ट आइडिया है वो है, देखिए इस तरीके से मसाले के डब्बे को लेकर। इस तरीके का जो हमारे घर में मसाले का डब्बे आता है, इसे हम लोग बेकार समझ के फेंक देते हैं। तो आज इससे हम बनाएंगे किचन के लिए खूब बढ़िया सा ऑर्गेनाइजर। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस तरीके से हम कट कर लिए हैं ऊपर का जितना भी था रैपर जो, और इसके बाद हमें ले लेना है एक टेप। देखिए ये हम कागज़ वाला टेप ले लिए हैं और इसको हम जो ऊपर हिस्सा इसका जो मुंह है उसको अच्छे से हम कवर कर लेंगे चारों तरफ, और चारों तरफ कवर करके अच्छे से इसको बना लेंगे। ये देखिए हमारा बनकर हो गया है तैयार। अब हम यहाँ पे लेंगे डबल टेप, 2-3 डबल टेप इस तरीके से हमें क्या करना है कि चिपका लेना है। तो यहाँ पे देखिए हम एक ही चिपका रहे हैं क्योंकि इसमें हार्ड गोंद रहता है। तो इस तरीके से किचन एरिया में इसको रख देना है। इसमें हम छोटे छोटे से बहुत सारे ऐसे सामान रख सकते हैं, जैसा कि चम्मच हो गया, जैसा कि लाइटर हो गया, बहुत सारे ऐसे सामान रख सकते हैं, चाकू हो गया। तो है ना दोस्तों, कमाल का आइडिया किचन के लिए खूब बहुत सुंदर सा ऑर्गेनाइजर मेरा बनकर तैयार हो गया है। और देख सकते हैं देखने में कितना अच्छा लग रहा है। आइडिया यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है, यहाँ पे आलू हम एक ले लिए हैं। आलू को कट कर लेना है इस तरीके से। इसमें हम फोक लगा लेंगे ताकि इसका जितना भी स्टार्च है वो निकल के आ जाए। इसके बाद इस पर थोड़ा सा हम कॉलगेट लगा देंगे और कॉलगेट लगाने के बाद इसे अंगुली से अच्छे से इसको मिला लेना है कॉलगेट को। इसे हम यूज करने वाले हैं दोस्तों अपने हाथ पैर पे। देखे होंगे कि हम लोग धूप में चले जाते हैं, आजकल का धूप इतना कड़ा रहता है कि हमारे हाथ पैर में ना काला कालापन आ जाता है एकदम से। देखे होंगे काला कालापन एकदम से छा जाता है, एकदम लगता है कि काला हो गए और टाइनिंग वगैरह ये सब आ जाता है। तो इस तरीके से कालापन को हटाना है, झुर्रियों को हटाना है, हाथ पैर में से गोरापन लाना है। तो ये आइडिया ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एकदम 100% ये रिजल्ट देता है दोस्तों। इस तरीके से रफ करने के बाद 5 मिनट के बाद इसे कोई पानी से, नॉर्मल पानी से धो लीजिए और धोने के बाद आपको रिजल्ट दिखाते हैं सामने। जिस हाथ में हम लगाए हैं कॉलगेट और आलू, वो हाथ देखिए कितना वाइट कलर का दिख रहा है और वो हाथ देखिए। तो है ना दोस्तों, कमाल का आइडिया, यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट tips. नेक्स्ट आइडिया है यहाँ पे प्याज को छिलके को लेकर। देखिए प्याज का छिलका हम लोग उतारते हैं सब्जी बनाने के लिए, प्याज का छिलका उतारते हैं तो छिलका को फेंक देते हैं। तो छिलका को फेंकिए नहीं, इससे बहुत ही बढ़िया सा एक हम काम में घर के लिए बनाएंगे।
बढ़िया सा सोल्यूशन। तो यहाँ पे देखिए प्याज का छिलका हम उतना अच्छा से नहीं उतार रहे हैं, ऊपर हिस्सा वाला उतार रहे हैं, क्योंकि हमें प्याज नहीं छीलना है, क्योंकि प्याज छील के रख देंगे तो ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे जितना हमें छिलका चाहिए था उतना हम छिलका ले लिए हैं। इसमें हम 4-5 लौंग ले ले रहे हैं और लौंग को कूट के हमें इस तरीके से लेना है। तो ये देखिए हम लौंग को कूट लिए हैं और इसमें हम डाल दिए हैं और जो छिलका हम डाले हैं इसमें 1 गिलास पानी डाल दिए थे। अब इसे हमें अच्छे से पका लेना है, 2-4 उबाल आने तक अच्छे से पका लेना है, जैसा कि इसमें से प्याज में से कलर ना छोड़ दे, चाय जैसा एकदम से वैसा हमें उबाल लेना है। ये देखिए दोस्तों ये मेरा उबल गया है यहाँ पे। तो चलिए उबल गया है, अब हम यहाँ पे इंडक्शन को बंद कर देंगे और बंद करने के बाद इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद यहाँ पे एक छन्नी लेना है और छन्नी की मदद से हमें इसे छान लेना है। छानने के बाद चलिए बताते हैं कि इसे हमें क्या करना है। तो ये दोस्तों हम घर के लिए सोल्यूशन बनाए हैं, ये हम बनाए हैं मच्छर मक्खी भगाने के लिए। बहुत सारे ऐसे हम कॉइन वगैरह, पावर, कछुआ ये सब जलाते हैं मच्छर भगाने के लिए, वो मेरा सेहत के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। तो क्यों ना घर की सामग्री से बनाए ऐसा सामान ताकि मच्छर भी भाग जाए और हमारे शरीर के लिए हानिकारक भी ना हो। तो इन दिनों ना कितना भी पंखा चलता है, मच्छरदानी लगा के सोइएगा फिर भी बहुत सारे मच्छर एकदम से देखने को मिलेगा। देखिए दोस्तों कितना सारा मच्छर बैठा हुआ है यहाँ पे, आप लोगों को दिखा रहे हैं, ये देखिए। तो जहाँ जहाँ अगर मच्छर ज़्यादा दिख रहा वहाँ वहाँ इस तरीके से स्प्रे कर दीजिए। ये देखिए एक भी मच्छर घर में नहीं रहेंगे जहाँ जहाँ स्प्रे कीजिएगा। तो है ना दोस्तों कमाल का आइडिया। आइडिया ज़रा सा भी यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट tips, नेक्स्ट आइडिया। यहाँ पे तेल के रैपर को लेकर देखिए दोस्तों, जब भी हमें टंकी को यहाँ से वहाँ ले जाना होता है तो ऐसे ही खिसका के ले जाते हैं, तो क्या होता है कि हमारा जो फर्श पे ना दाग पड़ जाता है, इसलिए रैपर को लगा के खींचिएगा तो ज़मीन पे दाग जैसा कि निशान रगड़ने वाला नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से कोई भी रैपर हो, जैसा कि तेल का हो गया या बिस्किट का हो गया, तो लगा के खींचिएगा तो ज़मीन पे निशान नहीं पड़ेंगे और यहाँ से वहाँ टंकी को आसानी से हम लोग ले जा सकते हैं। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, यहाँ पे देखिए कितना जो है ना जंक का निशान लग जाता है टंकी जहाँ पे रहता है हमारे फर्श पे। तो देखिए यहाँ पे ले लेना है भेसलिन और भेसलिन इस तरीके से तले में लगा दीजिएगा तो जितना भी जंक लग जाते हैं फर्श पे रखे रहते हैं टंकी तो एकदम से जंक का निशान नहीं लगेगा। ये आजमाया हुआ टिप्स है, एक बार जरूर ट्राई।
तो दोस्तों आज का टिप्स एंड ट्रिक कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो, काम का लगा हो वीडियो, तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर कर दीजिएगा, शेयर करके सपोर्ट कीजिएगा और न्यू तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।